हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक और फिर से माई स्मार्ट यूपी विहार के इस यूटूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि यूपी में ग्राम प्रधान को लगवग लगवग कितनी सैलरे मिलती है पैसे बढ़ाने को लेकर भी सरकार जल कर सकती है बड़ा एलान लेकिन इससे पहले जानेंगी कि उत्तर प्रधेश में ग्राम प्रधानों की सैलरे कितनी होती है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा ग्राम प्रधानों पंचायत प्रमुख और जिला पंचायत अध्यक्षो को हर्मा एक निश्चित बेतन दिया जाता है इसके अलावा सरकार के द्वारा पंचायत प्रदेनेधियों के निधन पर भी मुआपजा दिया जाता है अब जब उत्तर प्रदिश में सभी तरह के चुनाओं खत्म हो चुके हैं तो इसका लाप भी अब मिलने को लेकर जमिरी अस्तर पर काम शुरू हो चुका है और इन्हें मिलने वाले बेटन और सरकारी सुविधाओं के अलाबा मुआपची की रासी में जल्द ही पढ़ोत्री का एलान भी किया जा सकता है उत्तर प्रदिस सरकार हर बित्य भर्स में विकास नेजी के अंतरगत पंचायतों के विकास के लिए बजट निशित करती है इसके लापस सरकार के द्वारा प्रधान को हर मा 3500 रुपी दे जाते हैं उन्हीं सरकार के दौरा हर बैठक के इसाब सी पैसे दे जा तरह 5 चैन को प्रती वैठक में बाद में बढ़ाने को लेकर जल्द ही फैसला कर सकती है अभी परधान को 5,000 रुपे छेतर पनचायद प्रमुक को 11,300 रुपे और जिला पनचायद अध्यक्ष को 15,000 रुपे परती मात देने का फैसला किया गया है जिला पंचायद सदस्य को 1500 रुपे और छेतर पंचायद सदस्य को 1000 रुपे परती वैठक दिया जाएगा इसके अलाबा ग्राम प्रधान प्रमुक छेतर पंचायद एबं जिला पंचायद अध्यक्ष की मौत होने पर परिजनों को 10-10 लाख रुपे राज्य सरकार के दोरा दिये जाएंगे कराम पंचायद सदस्य के निधन पर दो लाख छेतर पंचायद सदस्य के निधन पर तीन लाख और जिला पंचायद सदस्य के निधन पर पास लाख रुपे राज्य सरकार देगी तो दोस्तो एक बड़ा और जान ले प्रधान को हर मां 3500 रुपे, छेतर के पंचायत प्रमुक को 900 रुपे और जिरा पंचायत अध्यक्ष को 14000 रुपे प्रतिमा भेतन के तोर पर अभी दिया जाता है तो दोस्तो अब एक लिए इतना ही उत्तर प्रधेश पंचायत प्रतिनेधियों से जुड़ी और भी महत्यपुन खबरों को जानते रहने के लिए सब्सक्राइब करें माइस वांट यूपे विहार के इस यूटूब चैनल को मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वाली वीडियो में तब देख के लिए जाए